सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं अपना टॉपिक जो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, order 8 written statement of the code of civil procedure 1908। So guys आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं set off, counter claim और इन दोनों का डिफरेंस। बहुत ही आसान टॉपिक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। बस अगर आप इस वीडियो को पूरा देखें तो आपको आज की वीडियो से सारे concept regarding the set off, counter claim और डिफरेंस बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। So let's start. Rule 6 बात करता है set off की। गाइज मैं सबसे पहले आपको मीनिंग बताना चाहती हूँ set off होता क्या है, जिसके लिए आपको एक इलस्ट्रेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। मान लीजिए आपने एक ए पर्सन को हायर किया है एज अ वॉशरमैन, वो आपके कपड़े धोएगा और आपने उसको हायर करने से पहले ये कहा था कि अगर तुमने मेरे किसी भी कपड़े को, मतलब किसी भी कपड़े को मेरे नुकसान हुआ, चाहे वो कट फट गए या फिर कुछ भी तरह का नुकसान हुआ, तो आपके पगार से काटेगा वो, ठीक है। तो वो राज़ी भी हो गया। अब क्या हुआ, उसकी पगार मान लीजिए 1500 रुपये है और उसने आपके कपड़े दस एक हज़ार रुपये के ख़राब कर दिए, कट फट गए आपके कपड़े। अब वो आपसे तो पगार मांग रहा है ए, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे उसे कि नहीं, हमने तो पहले भी एक बात की थी कि तेरे जितने भी कपड़े तूने मेरे ख़राब किए होंगे हम उसको तुम्हारी पगार से एडजस्ट करेंगे उसकी अमाउंट को, ठीक है। तो आप उस 1500 में से 1000 रुपया अपना रख के 500 रुपया उसे देंगे, इसे ही कहते हैं set off. तो आ, इस इलस्ट्रेशन को दिमाग में रखते हुए आप अगर set off का देखेंगे सारा मीनिंग वगैरह, कंटेंट्स वगैरह, तो आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। So let's start. Order 6 जो बात करता है set off की। Set off का जनरल मीनिंग क्या है, जब दोनों ही पार्टीज एक दूसरे के लेनदार या देनदार हो, डेटर या क्रेडिटर हो, ठीक है। मुल्ला ने भी डिफाइन किया है set off को बहुत ही आसान तरीकों में। In its original and expanded sense, क्या है set off का मतलब कि एडजुडिकेट, किसी मैटर का, किसी मैटर को डिसाइड करना, एडजुडिकेट करना, जिसमें प्लेंटिफ का जो क्लेम हो या तो कंप्लीटली वाइप ऑफ, कंप्लीटली ख़त्म कर दिया गया हो, या फिर उसकी क्लेम की अमाउंट को रिड्यूस कर दिया गया हो, ठीक है। इन इट्स स्ट्रिक्ट और statutory sense, set off is defence set up by the defendant against the plaintiff, ठीक है।
जैसे कि वॉशरमैन ने आपसे पगार के लिए कहा तो वो प्लेंटिफ, सूट फाइल किया उसने तो वो होगा प्लेंटिफ और आप हो गए डिफेंडेंट। आपने क्या डिफेंस की कि हाँ उसने मेरे कपड़ों को ख़राब किया है, ठीक है। तो इसेंशियल्स आप उस ही इलस्ट्रेशन को ध्यान में रखते हुए अगर रीड करेंगे तो बहुत ज़्यादा आसानी से समझ आएंगे। इसेंशियल्स क्या है? पहला सूट जो है मनी डिक्री के लिए होना चाहिए, ठीक है। Money decree certain and definite amount होनी चाहिए, ये नहीं कि आपको अमाउंट का पता ही नहीं, ठीक है, पता होना चाहिए। लीगली रिकवरेबल अमाउंट मनी होनी चाहिए, ये ना हो कि किसी भी इलीगल कॉन्ट्रैक्ट के लिए आपने यहाँ फो-, फोर्जरी की अमाउंट को आप क्लेम कर रहे हो, ठीक है। लीगली रिकवरेबल होनी चाहिए। बाय डिफेंडेंट और ऑल द डिफेंडेंट, कहाँ से? फ्रॉम द प्लेंटिफ और ऑल द प्लेंटिफ्स, ठीक है। जो कोर्ट है वो कंपिटेंट, कंपिटेंट होनी चाहिए, मतलब कि पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन की उसकी कंपिटेंसी होनी चाहिए। Defence of set off by defendant treated as the plaint by plaintiff and mentioned by both parties, ठीक है। दोनों पार्टीज में मेंशन करें इसे अपने अपने प्लीडिंग्स में एंड इसे एक अलग से प्लेंट भी माना जाएगा। इफेक्ट्स क्या हैं set off के? Treated as a defence on of the defendant as the plaintiff, ठीक है। तो दूसरा है दोनों को ट्राई किया जाएगा, दोनों सूट्स को इकट्ठा ही, कोई भी सेपरेट सूट की ज़रूरत नहीं होगी। Kinds of set off common law की बात करें, equitable_set_off क्या होता है? जब हमने देखा कि पिछले रूल में हमने देखा कि अमाउंट जो है सर्टेन होनी चाहिए, पर equitable_set_off में अमाउंट जो है वो सर्टेन नहीं है, क्लेम नहीं की जा सकती वो as a matter of right, totally depends upon the discretion of the court, चाहे वो अलाउ करे उस set off को चाहे ना। Existence of fiduciary relationship, master and servant या फिर डॉक्टर एंड पेशेंट का वो रिलेशन होना चाहिए या ऐसे ही और रिलेशन होने चाहिए। Must arise from the same transaction, वो जो set off की क्लेम है और दोनों का सूट जो है दोनों ने फाइल किया है, दोनों सूट जो अल-, एक ही ट्राई किए जाएंगे एक ही सूट में, दोनों ही सेम ट्रांजैक्शन से अराइज होने चाहिए। सो, ये एग्जाम्पल जो हमने पहले डिस्कस की वो है। So guys it is all about the set off. अब हम बात करने जा रहे हैं counter claim की, जो जनरली बात करता है under rule six A to six G. आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि इसकी अमेंडमेंट कौन से ईयर में आई थी, ठीक है। तो counter claim को शुरू करने से पहले मैं आपको फिर से वही चीज़ बताना चाहती हूँ। एक इलस्ट्रेशन के माध्यम के द्वारा हम आपको counter claim के सारे इसेंशियल्स बताएंगे, ठीक है। मान लीजिए आपकी एक प्रॉपर्टी है और आपने फाइल करा है सूट अगेंस्ट दी बी कि वो आपकी प्रॉपर्टी में ना आए, इंजंक्शन के लिए आपने फाइल किया है कोर्ट में। तो अगर बी ने फिर से आप उसी क्लेम में, उसी सूट में ये कह दिया कि ये तो प्रॉपर्टी है ही मेरी, मतलब कि आपने जिसको रोकने के लिए सूट फाइल किया है वो ही पर्सन आपकी प्रॉपर्टी का ओनर हो, तो उसे कहते हैं counter claim. अब क्या है गाइस, set off जो होता है वो अब उसकी जो डिग्री होती है वो थोड़ी सी धीमी डिग्री भी कह सकते हैं हम, पर ये जो counter claim होता है ये बहुत ही घातक होता है। मतलब कि इसको हम कह सकते हैं पीठ में खुरा छोप, छुरा खोपना भी कह सकते हैं इसे, ठीक है। सो गाइज, शायद कुछ वर्ड्स जो हैं हिंदी के मेरे से अच्छी तरह से प्रोनाउंस नहीं हो रहे, तो आप मुझे माफ़ कर सकते हैं। एंड मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी वर्ड्स को यूज़ करने की, ठीक है। रूल सिक्स जो है, six A sorry, counter claim की बात करता है। सेम वही बात आपने पुरानी ही इलस्ट्रेशन जो हमने इंजंक्शन वाली की है उसको ही अपने माइंड में रखना है। और counter claim जो है सिक्स ए में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। Rule six A, counter claim is a defence set up by the defendant. Set off में क्या था कि पर्सन जो है उसकी पगार काट रहा है क्योंकि उसने प-, पगार, अ, क्योंकि उसने उसके कपड़े जो हैं खराब किए हैं, ठीक है। पर ये जो है defence set up by the defendant against the plaintiff's claim, इसमें वो कह रहा है कि हाँ जो प्लेंटिफ कह रहा है उसके द्वारा ही डिफेंडेंट जो है अपनी डिफेंस सेटअप करता है, मस-, मतलब कि दोनों काउंटर सूट हो सकते हैं। When plaintiff claimed as set off, मतलब कि प्लेंटिफ ने अगर set off क्लेम किया हो तो जो डिफेंडेंट है वो जो डिफेंस सेटअप करता है अगेंस्ट दी प्लेंटिफ्स क्लेम, उसे हम कहते हैं counter claim. Counter claim must be accrued before the setup of the defence. जब हमने वो डिफेंस लिया किसी बात का, वो उससे पहले अराइज होना चाहिए, ठीक है, विद इन लिमिटेड टाइम और before the expiration of the time, ठीक है। तो कोर्ट जो है वो पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन के लिए भी कॉम्पिटेंट होनी चाहिए। इफेक्ट्स क्या होते हैं counter claim के? एक क्रॉस सूट माना जाएगा, defence by defendant treated as a plaint, ठीक है। अपॉर्चुनिटी दी जाएगी प्लेंटिफ को कि वो प्रेजेंट करे written statement on the counter claim, और दोनों ही सूट जो हैं ट्राई किए जाएंगे टुगेदर, इकट्ठे ही।
इलस्ट्रेशन वही है जो हमने डिस्कस की है आपसे पहले। लक्ष्मी दास वर्सेस महाबाई के केस में कहा गया है कि जो काउंटर क्लेम है वो एक स्टैट्यूटरी राइट है, ये राइट आपको स्टैचू देता है, ठीक है। अब बात करते हैं when counter claim allowed, कब कब अलाउड होता है काउंटर क्लेम। सबसे पहला कि written statement में फाइल हो कि हाँ हमने काउंटर क्लेम करना है, या फिर अमेंडमेंट करके आप फाइल कर सकते हैं written statement में, या फिर सब्सिट्यूटेड प्रोसीडिंग्स जो बात की गई है अंडर रूल 9, ठीक है। फोर्थ पॉइंट हमें बात हम में हम बात कर रहे हैं कि before closing the evidence in case, evidence खत्म हो, क्लोज होने से पहले पहले हमने काउंटर क्लेम की डिफेंस लेनी है, और दोनों में इंटरकनेक्शन होना चाहिए, ठीक है, दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड होने चाहिए, काउंटर क्लेम और जो फैक्ट्स हैं वो। सो नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं अदर रूल्स। रूल सिक्स बी जो है वो कहता है कि स्पेशली रिटर्न होना चाहिए एज अ set off या फिर काउंटर क्लेम का। रूल सिक्स सी कह रहा है application by plaintiff that it required separate suit then court may order as it thinks fit. Rule six D कह रहा है डिसकंटिन्यूएंस ऑफ सूट। ई कह रहा है कि अगर कोई भी रिप्लाई नहीं किया प्लेंटिफ ने फॉर the set off तो फिर कोर्ट जजमेंट दे देगी अगेंस्ट द प्लेंटिफ। एफ कह रहा है कि रिलीफ जो है डिफेंडेंट का अगर काउंटर क्लेम प्रूव हो गया तो उसी हिसाब से दिया जाएगा। रूल्स जो हैं रिगार्डिंग दी written statement उसमें उसकी बातें की गई है अंडर रूल सिक्स जी। एक और बात है गाइस, ऑर्डर ट्वेंटी रूल नाइनटीन भी आप इसके साथ लिंक कर सकते हैं जो डिक्री की बात करता है। अगर डिक्री पास की गई है काउंटर क्लेम और set off के लिए, ठीक है, कोर्ट मेंशन करे उसमें कि कितनी अमाउंट ड्यू है प्लेंटिफ की तरफ और डिफेंडेंट की तरफ, दोनों की तरफ, प्लस कितनी रिकवरी ऑफ द सम होनी चाहिए वो भी मेंशन करे। और decree for set off and counter claim दोनों ही subject to provision of appeal as if no set off और counter claim has been claim. अगर कोई set off या काउंटर क्लेम क्लेम ही नहीं किया गया था पर कोर्ट ने डिक्री पास कर दी है फॉर द set off या काउंटर क्लेम, तो इससे अपील लगाई जा सकती है। डिफरेंस करने जा रहे हैं, set off जो है स्टैट्यूटरी डिफेंस है और ये जो काउंटर क्लेम है ये क्रॉस सूट का काम करती है, ठीक है। set off है जो स्वर्ड है, स्वर्ड का, स्वर्ड या शील्ड का काम करती है, प्रोटेक्ट करती है।
प्लेंटिफ को, जबकि काउंटर क्लेम जो है ट्रीटेड एज अ वेपन, ये ज़्यादा घातक होता है, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है। ये हमेशा ही डेफिनेट सम के लिए होती है, arising out of the same transaction. ये ज़रूरी नहीं है कि डेफिनेट सम के लिए हो, जैसे कि हमने इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात की थी काउंटर क्लेम की एग्जाम्पल में। set off की जो अमाउंट होनी चाहिए वो होनी चाहिए less than the claim preferred. पंद्रह सौ में से सिर्फ और सिर्फ हज़ार रुपये का set off ये अलाउड है। Amount of counter claim greater, जैसे कि हमने इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात की है, पर्सन जो ऑनर है, ठीक है। Amount must be recoverable on date of the suit, amount recoverable on the date of the written statement. Effect जो है क्लेम का, क्लेम है बाय प्लेंटिफ, वो टोटली इन टोटो या फिर प्रोटेंटो, मतलब पूरा पूरा उसका इफेक्ट होता है और दोनों को एक ही सूट में ट्राई किया जाता है जॉइंटली। पर ये जो काउंटर क्लेम है इसमें माना जाता है कि वो एक इंडिपेंडेंट एक्शन है, ठीक है। सो गाइज ये था हमारा आज का वीडियो। मैंने पूरी पूरी कोशिश की है आपको set off और काउंटर क्लेम की सारा कंसेप्ट को समझाने के लिए। अगर कोई भी मिस्टेक हो गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता भी सकते हैं। सो I hope कि मैंने सारे कंसेप्ट क्लियर कर दिए हैं एंड, एंड सारा कुछ कवर भी कर दिया है। अगर आप इस ही ऑर्डर के अदर रूल्स के बारे में भी वीडियो चाहते हैं, मिसलेनियस रूल्स जो होते हैं, तो हम उस पर भी एक सेपरेट वीडियो बताएंगे।
सो गाइज, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो please like, share, comment and subscribe our channel. Thank you.